हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा एक के विषय कला एवं शिल्प के सप्ताह उन्नीस की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है चूहे का चित्र बनाना। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। नीचे दिए गए चरणों को ध्यानपूर्वक देखिए और दिए गए चित्र को बनाकर रंग भरिए। बच्चों, आपको यहाँ चूहे का चित्र बनाना है, तो इसे बनाने के लिए बच्चों ये कुछ Steps दिए गए हैं, इन्हें आप फॉलो करेंगे। सबसे पहले एक छोटा सर्कल बनाएंगे ओवल, उसके बाद बच्चों एक नीचे और बनाएंगे ओवल, फिर बच्चों आप इस तरीके से दो छोटे छोटे ओवल जो है छोटे ओवल के ऊपर बनाएंगे, फिर बच्चों आईज बनाएंगे, उसके बाद बच्चों फेस बनाएंगे, उसके बाद चूहे की पूंछ बनाएंगे और आपका जो चूहा है बनकर तैयार हो जाएगा। और फिर आप इसमें इस तरीके से कलर फिल करेंगे। समाचार पत्र शिल्प, पुराने अखबारों का पुनः उपयोग कर थैला, नाव, टोपी या चटाई जैसी कुछ रचनात्मक चीज़ें बनाइए। तो बच्चों ये आप देख सकते हैं टोपी है, तो आप इस तरीके से अखबार लेंगे, ऊपर से दो कॉर्नर जो है बीच में मिलाएंगे, फिर बच्चों उसका जो पार्ट बचा है उसे दूसरी तरफ मोड़ेंगे और इस तरीके से आपकी टोपी जो है बनकर तैयार हो जाएगी। ऐसे ही बच्चों आप पुराने अखबार का नाव बना सकते हैं इस तरीके से। बच्चों ये बॉक्स है, ये बच्चों दूसरे तरीके की नाव है, इस तरीके से बना सकते हैं। और ये थैला है, ये चटाई है। तो बच्चों आप इस तरीके से रचनात्मक चीज़ें बनाएंगे। भारत की स्वतंत्रता के पिछहत्तरवें वर्ष के अवसर पर की जाने वाली गतिविधि, सैनिक और ध्वज का एक पोस्टर बनाइए। तो बच्चों आप इस तरीके से सैनिक और ध्वज का पोस्टर बनाएंगे। संस्कारशाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। सफल आदमी बनने के बजाय एक महत्वपूर्ण आदमी बनने की कोशिश कीजिए। किसने कहा है? अल्बर्ट आइंस्टीन ने। खाने पीने में रंग बिरंगे फल व खाद्य पदार्थ जैसे कि पपीता, सिंघाड़ा, मूली, पालक, वेजिटेबल इडली, सूप, टमाटर इत्यादि खाएंगे। गतिविधि में अपनी कक्षा के सहपाठियों को फोन करके उनके हालचाल पूछेंगे। खेल, आप बच्चों बिंगो खेल खेलेंगे। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता-पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें, खूब पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार-बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। पानी से पैदा होने वाली बीमारियों जैसे डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया आदि से बचने का एक ही उपाय, मच्छर पैदा ना होने दें। इसके लिए क्या करें? सप्ताह में एक बार कूलर को साफ करके सुखाएं या उसमें एक बड़ा चम्मच टेमीफॉस या डीजल या पेट्रोल डालें। पानी की टंकियों व हौदियों के ढक्कन हमेशा बंद रखें। टूटे फूटे बर्तन, टायर इत्यादि खुले में ना रखें, इनमें बरसात का पानी भर सकता है और मच्छर पैदा होते हैं। घर के आसपास पानी इकट्ठा ना होने दें।
चिड़ियों के पानी के बर्तन, मनी प्लांट, फ्रिज की डीफ्रॉस्ट ट्रे, फेंग सुई पौधे का पानी इत्यादि प्रतिदिन एक बार अवश्य बदलें। बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.